नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मैं अनुराग कुमार। इस कोरोना काल के अंदर जो विपत्तियां चल रही हैं पूरे देश में या पूरे विश्व में कहें हाहाकार मचा हुआ है, और इसी समस्या को देखते हुए मैं एक वीडियो लेके आया हूं जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि कोरोना कौन सी बीमारी है, विश्व में कितनी तरह की बीमारियां हैं। साथ ही साथ दोस्तों, इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, इससे सावधानी की ज़रूरत है। अगर मैं कहूं कि हिरन, अगर आपने हिरन को देखा है तो हिरन की स्पीड 90 किलोमीटर प्रति आवर होती है। एक घंटे में वो 90 किलोमीटर दौड़ सकता है। और एक बाघ जो उसके पीछे उसका शिकार करता है, उसकी जो स्पीड होती है वो 60 किलोमीटर प्रति आवर होती है, फिर भी वो इसका शिकार कर लेता है। क्यों? क्योंकि हिरन बार-बार पीछे मुड़कर देखता है और उसे डर रहता है। तो दोस्तों, कोरोना भी वही है, एक डर आपके मन में पैदा करता है, तो इससे डरना नहीं है। सीधी बात है, मास्क लगा के रहिए, हाथ को बार-बार धोते रहिए, ठीक है, और हो सके तो डबल मास्क का उपयोग करें। भीड़ भाड़ के इलाकों से जाने से बचें। इसीलिए हम निरंतर प्रयासरत रहते हैं कि आपको ऑनलाइन एजुकेशन देते रहें। चलिए अब जानते हैं कि विश्व पटल में किस तरह से बीमारियां फैली हुई हैं। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, विश्व में तीन तरह से इसे नाम दिया गया है, जैसे एंडेमिक, epidemic और pandemic. तो ये तीन तरह की जो बीमारियां हैं ये कैसे हैं और इसे क्या कहा जाता है। दोस्तों, अगर हम देखें इन तीनों के बीच में अंतर क्या होता है, तो एंडेमिक मतलब ऐसा रोग जो कि सामान्य रूप से हमेशा चलता रहता है और जो कि खूब प्रचलित होता है। यह एक स्थानिक रोग है। क्या है दोस्तों? यह एक स्थानिक रोग है। ये किसी भी क्षेत्र में मर्यादित होता है और यह बीमारी जो ये एंडेमिक की बीमारी है, ये अचानक से आती है। कैसे आती है? अचानक से आती है, जल्दी फैलती है, थोड़ा समय रहती है। कितना समय रहती है? थोड़े समय में रहती है। और फिर ये जैसे कि malaria, डेंगू, चिकनगुनिया, ये जो है क्या है? एंडेमिक बीमारियां हैं। ठीक है दोस्तों, अब दूसरा है epidemic. Epidemic क्या है? Epidemic यह खूब तेजी से फैलती है। कैसे? खूब तेजी से फैलती है, या किसी भौगोलिक, जैसे आप देख रहे हैं भौगोलिक विस्तार, या किसी राज्य या किसी देश में फैलती है, ये पूरी जगह पर नहीं फैलती है। इसके लिए अगर मैं देखूं एग्जाम्पल के रूप में हम ले सकते हैं जैसे कि फ्लू हो गया, बर्ड फ्लू हो गया और पोलियो, ऐसी अनेक बीमारियां।
तीसरी कैटेगरी में आती है pandemic. Pandemic क्या है दोस्तों? Pandemic जो है यह एक विशाल विस्तार को एब्जॉर्ब करती है या इफेक्टेड करती है, ठीक है। और अगर देखें तो यह घातक होने के साथ इसके मृत्यु का जो प्रमाण होता है वह ज़्यादा होता है, ठीक है। और इसे डब्ल्यू एच ओ, कौन? डब्ल्यू एच ओ इसे महामारी का रूप देता है या महामारी डिक्लेयर करता है। तो दोस्तों अगर हम देखें तो पिछले कुछ सालों में लगभग 100 साल के अंतर में ये बीमारियां आती रही हैं। 1720 अगर हम देखें, 1820 देखें, 1920 देखें और अभी तो हम देख ही रहे हैं 2020 में क्या चल रहा है। अगर मैं बात करूं इसकी शुरुआत, अगर हम देखें तो फ्रांस 25 मई 1720 के दिन ग्रांड सेंट एंटोइन नामक एक विमान जो कि मार्सेल, फ्रांस के मार्सेल शहर पहुंचता है, जिसमें कपास और रेशम लदा होता है, ठीक है दोस्तों। और जो इस जहाज में व्यक्ति होते हैं उन्हें एर्सिनिया पेस्टिस के नाम से बैक्टीरिया है ये पता चलता है। कार्गो में आए लोग माल को बेचते समय बहुत से लोगों के संपर्क में आते हैं और 1720 कहा जाता है, 1720 से लेके 1723 के दरमियान फ्रांस के मार्सेली में प्लेग फैलना शुरू हो गया, जिसमें इसका नाम ब्लूबोनिक प्लेग दिया गया। बाद में यूरोप में इस ब्लूबोनिक प्लेग ने, दोस्तों ध्यान रखना, ब्लूबोनिक प्लेग ने हाहाकार मचाया। और अगर देखा जाए तो इसके प्रथम वर्ष में लगभग पचास हजार व्यक्ति और दूसरे वर्ष में पचास हजार, यानी माने तो दो सालों में तकरीबन तकरीबन एक लाख लोगों की मृत्यु हुई। उसके बाद यह बीमारी यूरोप से चीन पहुंची और चीन से भारत में आई। भारत में बहुत से लोग इस बीमारी के कारण मृत्यु को। अगला देखें तो 1817 से 1824 तक प्रथम कॉलेरा का केस नोट हुआ या कॉलेरा की बीमारी फैलने लगी। इसे एशिया, एशियाटिक कॉलेरा के रूप में भी जाना जाता है और माना जाता है इसकी शुरुआत भारत देश के कोलकाता से हुई थी।
इस दरमियान दक्षिण पूर्व एशिया में मध्य पूर्व, पूर्वी अफ्रीका, चीन और भूमध्य सागर में यह बीमारी फैली थी, जिसमें जापान, खाड़ी के देश Bharat, Java, Bhutan, Taiwan, Malaysia, Mauritius, Syria जैसे देशों का समावेश होता है। कॉलरा में अकेले जावा में तकरीबन तकरीबन एक लाखों लोगों की मृत्यु हुई थी और सबसे ज़्यादा मृत्यु थाईलैंड, जैसा कि आप देख रहे हैं, थाईलैंड, इंडोनेशिया और फिलीपींस में हुई थी। उसके बाद तीसरी जो कि बीमारी फैली थी, ये 1918 से 1920 तक, 1920 तक स्पेनिश फ्लू, क्या दोस्तों, स्पेनिश फ्लू फैला था और यह उस समय का सबसे भयानक इन्फ्लुएंजा रोग था। इससे तकरीबन 50 करोड़ लोग इसका शिकार बने थे। बहुत सी स्वदेशी समुदाय लुप्त होने की कगार पे थे और अंदाज़ा लगाया जाता है कि इस समय 5 करोड़ जितने लोगों की मृत्यु हुई थी। और जैसा कि आप देख रहे हैं, इस समय जो चल रहा है 2019 और 20 covid 19। अब सबसे पहले तो कोविड क्या है ये जानिए। कोविड है, सीओ का मतलब होता है कोरोना, वीआई का मतलब होता है वायरस और डी का मतलब होता है डिजीज। 2019 में ये आया था तो इसे 2019 नाम दिया। दोस्तों, आज कोरोना बहुत ही स्पीड से फैल रहा है, जैसा मैंने वीडियो में पहले भी जिक्र किया है। अपने आप को सुरक्षित रखिए, घर में रहें। हम आपको ऑनलाइन एजुकेशन इसी तरह प्रदान करते रहेंगे। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।